Good morning students today हम करेंगे बुक की एक्सरसाइज ओके हमने लुक एंड राइट कर लिया, एक ही मात्रा से शब्द भी कर लिए हैं तो आज हम करेंगे बुक में जो हमारी एक्सरसाइज दी हुई है, उन्हें करेंगे ओके देखिए फ़र्स्ट क्वेश्चन हमारा, चित्र पहचान कर उचित स्थान पर मात्रा लगाइए ओके यानी कि हमें एक ही मात्रा लगा के शब्द बनाना है ओके तो ये देखिए, ये क्या है बताओ बेटा, ये क्या है? पेड़ ओके वेरी गुड तो अब देखिए, पेड़ तो एक ही मात्रा का साउंड किस वर्ड पर आ रहा है, किस व्यंजन पर आ रहा है? पेड़। पै के ऊपर एक ही मात्रा का साउंड आ रहा है ना बेटा? पै, ए, पेड़। ये पेड़ है हमारा, पेड़, ओके। ये क्या है? ठटेरा, ठठेरा। तो ए का साउंड कहाँ आ रहा है? सेकंड ठ पे, ठ ठे रा। तो एक ही मात्रा किधर आएगी? ठ ठे, सेकंड ठे पे एक ही मात्रा, ठ ठे रा, ओके। फिर हमारा शेर, ओके, शेर। तो एक ही मात्रा का साउंड कहाँ आया? रे के ऊपर या श के ऊपर? बोलो बेटा, शेर। श के ऊपर हमारी एक ही मात्रा का साउंड आया, तो एक ही मात्रा हम लगाएँगे श के ऊपर, शे र, ओके। फिर नेक्स्ट हमारा लाल, लाल टेन। एक ही मात्रा का साउंड कहाँ आया? टेन, लाल टेन। टे के ऊपर आए हैं एक ही मात्रा का साउंड, लगाई हमने मात्रा। अब इसको रीड करो, लाल टेन। क्लियर है बेटा? देखिए, पेड़, ठठेरा, शेर, लाल टेन, ओके। अब सेकंड क्वेश्चन हमारा, एक ही मात्रा लगाकर शब्द पूरे कीजिए। अब इधर देखिए, इसको रीड करो, स ब सब। लेकिन स ब सब तो हमारी विदाउट एक ही मात्रा से है ना, लेकिन हमें एक ही मात्रा लगा के फिर इसका नया शब्द बनाना है। तो सब के साथ आप सोचो कौन सा शब्द बन सकता है बेटा एक ही मात्रा लगा के, सोचो। अगर हम स के ऊपर एक ही मात्रा लगाएँगे तो सेब बनेगा, अगर हम ब के ऊपर एक ही मात्रा लगाएँगे सबे, सबे तो हमारा कोई शब्द नहीं होता, राइट। तो हम स के ऊपर एक ही मात्रा लगाकर इसको लिखेंगे स ए ब, सेब, ओके बेटा। फिर सेकंड हमारा देखिए, ले के साथ हमारी आ की मात्रा है, तो कौन सा वर्ण रह गया हमारा? मैं। तो हम मैं के ऊपर एक ही मात्रा लगाएँगे, तो ये क्या बनेगा बेटा? मे ला, मे, ला। तो इस तरीके से आप यहाँ पर राइट करोगे, ओके? मे, ला, ओके? फिर इधर देखिए, क, रे, ला, आ, करला। करला शब्द होता है नो, करेला होता है, ओके? तो एक ही मात्रा का साउंड किस पर आया? रे के ऊपर। तो अगर हम के के ऊपर लगाएँगे तो केरला, केरला बना, बट केरला नहीं होता, केरल होता है। अगर आप क्या के ऊपर लगाते हो तो ये केरला बना, लेकिन केरल होता है, ओके? तो रे के ऊपर लगाओगे तो ये करेला बनेगा, जो कि राइट वर्ड है हमारा, ओके? तो रे के ऊपर लगाएँगे करेला, ओके? फिर देखिए हमारा नेक्स्ट, स प रा, सपरा। सपरा कोई शब्द होता है? नो। अगर हम स के ऊपर एक की मात्रा लगाएँगे, से प रा, सेपरा होता है नो। अगर हम पै पे की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? स पे रा, सपेरा। सपेरा कौन होता है? बीन बजा के सांप को पकड़ते हैं ना बेटा, वो सपेरा। अब देखिए इधर, ज ल बी, जलबी। नो, क्या होता है? जलबी होता है, जलेबी होता है, जलेबी। तो एक ही मात्रा का साउंड किस पर आया है? ले के ऊपर, जलेबी, ओके? तो लगाई हमने मात्रा जलेबी, ओके, जलेबी। फिर नेक्स्ट देखिए, स ह ली, सहेली होता है, सहेली होता है, सहेली होता है ना, सहेली। एक ही मात्रा का साउंड किधर आया है? के ऊपर, सहेली, ओके। तो बेटा इसी तरीके से आप इनको राइट करोगे और मात्रा इनके ऊपर लगा के शब्द पूरा करके इधर राइट करोगे, ओके। फिर नेक्स्ट है हमारा सुंदर लेख लिखिए। आप इसी तरीके से मे ला सुंदर सुंदर रीड करेंगे थ्री टाइम, स वे रा, थ्री टाइम इसको रीड करोगे एंड राइट करोगे, ओके। तो आपको फ़र्स्ट क्वेश्चन करना है, सेकंड करना है एंड फोर करना है। ये थ्री क्वेश्चन आपको नहीं करना, ओके बेटा।